नमस्कार दोस्तों, परमजीत सिंह कैली हब्स आयुर्वेदा से आज आपके सामने एक बार फिर, और आज मैं हूँ गांव अलाहर, डिस्ट्रिक्ट यमुनानगर, हरियाणा से जो है मैं अभी ये लाइव शूट कर रहा हूँ। और ये गेहूं की फसल आप देख रहे हैं। ये जो प्लॉट है पूरा 22 एकड़ का प्लॉट है और बढ़िया जो है इसमें गेहूं खड़ी है। ये पूरे का पूरा आप देख सकते हैं। और अभी जो है मैंने कुछ दाने जो हैं कुछ अलग अलग दो तरह की इसमें वैरायटी है, उनतीस सतासठ है और एक दूसरा सीड है, ये हमने इसमें से निकाला है। हेल्दी जो है दाना है इसके अंदर। और जो मेन जो बात है इसमें कैली हब्स के प्रोडक्ट्स को यूज़ किया गया है। और एक जो हमारे सामने एक दिक्कत रहती है, हम लोगों का माइंड सेट हो रखा है कि हमें जो है पेस्टिसाइड का प्रयोग करना ही करना है। किसान ने एक रूटीन बना ली है कि मुझे अगर गेहूं की जैसे मैं बात करूं, जैसे ही गेहूं जो है निसराव की पोजीशन में आती है तो किसान ये कहता है कि जी इसमें जो है अड़ का स्प्रे मुझे करना है, पीले रतुए का स्प्रे मुझे करना ही करना है। लेकिन इस भ्रम को जो है इस बार हमने तोड़ा है, कैली हब्स ने इस भ्रम को तोड़ा है। ये पूरे का पूरा प्लॉट जो है इसमें किसी भी एकड़ में जो है ना तो कोई अड़ का स्प्रे किया गया है, ना ही कोई पीले रतुए का स्प्रे किया गया है। ये उनतीस सतासठ इसमें एक ये वैरायटी भी है। और उसके बावजूद जो है फसल अगर आप देखोगे तो बड़ी शानदार फसल खड़ी है। हालांकि मंडूसी का चैलेंज इसमें रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप बाल को देखोगे तो बड़ी ही शानदार जो है बाल है। और तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने ये जो 22 एकड़ का पूरे का पूरा जो प्लॉट है इसमें कहीं भी जो है ना तो कहीं इसमें पीले रतवे के लिए कोई पेस्टिसाइड का स्प्रे किया गया है, ना ही अड़ के लिए किया गया है। और ये जो है ऐसा पहली बार किया हमने अदरवाइज जो है जब भी
जी। पहले हम पहले हम पेस्टिसाइड का बहुत प्रयोग कर रहे थे, हमारे पीले रतुए का जैसे ही आया नहीं आया बस पहले ही स्प्रे कर देते उसमें।
मतलब एडवांस में हमने स्प्रे करना ही करना था।
बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, तो इस बार जैसे हमने स्प्रे नहीं किया तो मन में कोई डर था?
नहीं, डर तो नहीं था जी, मान लो कोई दिखे ही नहीं, एक दो पत्ते पर ही नजर आया, बाकी नहीं।
उसके बाद समस्या नहीं आई।
नहीं आई।
और अड़ की कोई लगी कोई इसमें कोई ऐसी दिक्कत?
अड़ तो आया ही नहीं जी।
अड़ आया ही नहीं है।
ना जी।
तो अगर मैं बात करूँ बाईस एकड़ की, अगर हम खर्च की भी बात कर लें तो पाँच छः सौ का तो हमारा खर्च कम से कम है ही है ना,
बिल्कुल है जी। पाँच छः सौ का भी है जी, दो सौ, ढाई सौ रुपये, ढाई तीन सौ रुपये करने वाला भी लेगा, वो भी तो है जी।
करने वाला मिलेगा, बिल्कुल है। तो लगभग अगर हम बात करें कि आठ नौ सौ रुपये टोटल हमारा खर्च उस पर है, तो बाईस एकड़ को अगर हम उसे मल्टीप्लाई करें तो कम से कम भी आठ दस,
अच्छा हाँ जी। बीस हज़ार। बिल्कुल।
हाँ सॉरी, बीस हज़ार के आसपास का जो हमारा वो खर्च होना था।
बीस हज़ार रुपये खर्च आएगा जी।
और एक बड़ी शानदार जो बात जो है, जो हम तो खैर नोट करते ही करते हैं, लेकिन आज हमारा जो किसान है वो भी बहुत अवेयर हो चुका है, वो भी इस चीज़ की बात करते हैं कि इस बार अभी आप मेरे को बता रहे थे ये जो लेडी बीटल है जिसको हम फैल पास कहते हैं अपनी भाषा में, ये कितना बड़ा है जी आपके खेत में?
ये बहुत है जी वो।
ये लेडी बीटल जो है ये बहुत रहा है इस बार देखने में, और इसका जो होना जो है वो ये साबित करता है कि हमारे खेत में अगर अड़ वगैरह की कोई समस्या हमें नज़र आ रही है तो उसको ये खुद कंट्रोल करता है।
ज़मीन ने पानी भी बहुत पिया जी का गेहूँ में।
और हाँ, एक बहुत बड़ी बात और कि आपकी जो ज़मीन है वो मैक्सिमम डाकर ज़मीन है, ठीक है, और डाकर ज़मीन में जो है ये चैलेंज रहता ही रहता है, ख़ास तौर पे गेहूं की फसल में तो बड़ी दिक्कत रहती है।
जी जी जी। जी जी।
तो आप पिछले साल से जो है इसको यूज़, कैली हब्स को यूज़ कर रहे हैं, है ना, तो इस बार जब आपने गेहूं में जब भी पानी की जो शुरुआत की तो पानी पीने की पोजीशन क्या रही है हमारे खेत की?
जी जी जी। हाँ जी। बहुत बढ़िया रही जी। हमारे दूसरे दिन जो है ना पानी नीचा चला गया ज़मीन में।
पानी ज़मीन में चला गया।
बिल्कुल।
और इससे पहले क्या पोजीशन रहती थी?
उसमें तो चार चार पाँच पाँच दिन पानी रहा था जी।
पानी ज़मीन में रहता था।
जी।
तो जब पानी खड़ा रहता था तो गेहूं पे उसका नुकसान होता था।
होता था जी। हाँ जी। थोड़ा सा देखने ना मिलेगा जी यहाँ यू.
हाँ, कुछ जगह पे अगर आप देखोगे ये ये पोजीशन है।
ये नीचे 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 होने की वजह से है।
तो और अगर कैली हब्स को यूज़ ना किया गया होता तो काफ़ी जगह पे ये इस तरह का नुकसान अपने को देखने को मिलता।
देखने को मिला। अब इसमें नुकसान तो है पर थोड़ा है।
जी, बहुत कम है।
जी ना मात्र।
ठीक, जी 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 जी। तो इसी तरह से जो है मेरा आप सभी को भी जो है यही मैसेज है, मेरा यही कहना है कि हम बेवजह जो है केमिकल फर्टिलाइज़र और केमिकल पेस्टिसाइड का जो है हम यूज़ ना करें, बेवजह यूज़ ना करें।
जी।
हाँ, जहाँ पे हमें ज़रूरत है कि दिक्कत ज़्यादा है तब आप उसका यूज़ करें, और वो भी संतुलित मात्रा में उसका आप यूज़ करें।
वहाँ कर करना चाहिए जी।
तो आपका क्योंकि जीरी में भी आपने यूज़ किया था, अब गेहूं की फसल में भी हमने यूज़ किया है, और गेहूं की फसल अब हमारी लगभग पकाने वाली पोजीशन पे तैयार है।
जी जी। क्या तैयार है जी। हाँ जी।
तो अब तक का हमारा एक्सपीरियंस क्या रहा है?
बहुत बढ़िया रहा जी। बहुत अच्छा रहा।
जी, फर्टिलाइज़र की डोज घटी है, पेस्टिसाइड की मुझे लगता है शायद जीरी में भी हम
हाँ जी। एक का कट्टा यूरिया का भी घट गया जी।
एक एक बैग यूरिया घटा है।
हाँ जी।
और पेस्टिसाइड का स्प्रे जीरी में दिया था हमने,
पेस्टिसाइड का कुछ दिया था जी।
कुछ परसेंट दिया था।
वो दिया यूँ था जी, वो छोटी बुढ़ाई होगी थी ना, उसकी वजह से देना पड़ा।
हाँ वो तो लास्ट।
पर मान लो लास्ट हो तो फिर उसका कोई फ़र्क तो पड़े नहीं तो सारी जगह था।
जी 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 जी।
कुदरत की मारना कोई नहीं डाल सकता जी।
लेकिन गेहूं में हमने कोई भी पेस्टिसाइड का स्प्रे नहीं किया है और रिज़ल्ट जो है वो आपके सामने है।
नहीं किया।
तो इसके साथ शुक्रिया, धन्यवाद।
धन्यवाद जी।